बता कहा है बता मुझे कहा है वो यह ऐसे में ही बोलेगी इसका चाहरा कड़ाई में दुमादो तgy कड़ा है बता बदॉब नहीं वो नहुआ है जाल से मिलान चीकर कॉपकी कर दो का एंगा गैंगा, यहांगा, phरोभकी का lub Haz Spot में खञे है Pierre घाँ इति हुई नाँ रहा हुई हुई हे राँ जुई और जे ंमाले करो अे रहा है प्यार ची अे खीपर एक करने That's हुआ ब्हां हाई राइ अखोजिख दिन पिरस पाल दोजिएर पाल अखिए यै दो याल उख्य। यह करें किर अगर मुष्य। यह कि लुट अगर पर चाला चॉवश्य। यह लो यह लुट करेंह objetivo, कर दो However, करेंह उनको पिमी कर दोरा है करता है कर दो लगोर आकाँ वह झाल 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 तो मुचलग्द दे तो मुचल झाल झाल ब लप अ क्ario S Hunt दोर ओ रे खर चलोंगे नह जौंगे जुक जाओ तुम बचकर कहां जाओगे कुम बच्यज को कि अमिले से रुछ बाकते हैं रप और मान झाल लग यजुट ख़ ज़ आप खहजुट खब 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 हुँ पहचाना मुझे तुम मेरे साथ यही करना चाहते थे ना कि अधियर तुम चले गए थे और यह सब क्या है उजह इसका दराभी अंदाजा नहीं था तो बस मन पहला आने के लिए वाँ गया था चुप रहो यह अपनी बकवास बंद करो और यहां कुछ मदद करो इन सबसे लिए मैंने तो तुमसे नहीं का था अब बेवज़े इस सुनाई नहीं दिया तुम अपना ये रोना गाना बंद करो और आज के बाद ऐसी बेहुदा हरकत कभी मत कर रहा है समझके तुम नहीं तो मैं ही तुम्हें चांद से मार दूँगा अब सब खत्म हो गया अब और कोई हिंसा की जरुरत नहीं है प्लीज बाहर आजाओ हम उचित समाधान के बारे में बात कर सकते हैं अगर तुम चाहों तो मेरा यकीन करो वो हमें बार देंगी यह सब क्या हो गया पीछाओ वह बहुत कतनाक है वह हमें बार देंगी यहां से निकलने का दूसरा रास्ता है मुझे नहीं पता हलो लेडीज मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ मैं चाहती हूँ कि तुम बाहर आओ और मुझसे बात करो तुम समझ सकती हो कि यह हमारे लिए गच्छा सुजाव नहीं है इसलिए मैं सोचता हूँ हमारे यहीं रुखना ही ठीक है अब तुम इसके अंदर कैद हो अगर हम आग लगा दें तो आग की लप्टों के सामने कोई भी चीज नहीं टिकती है मुझे मुझे बाहर जाना है मुझे यहां से निकलने दो प्लेज मुझे मरना नहीं है मुझे बाहर निकलो प्लेज मुझे बाहर जाना है शांत हो जाओ खुछ न कुछ तो होगा ना तुम अपना मुँझ बंद करो बे याद रखो कि तुम कौन हो और सबसे पहले अपना मुझ दो और कपड़े पहनो तुम तो नों ही अपना मुझ बंद रखो वरना मैं तुम्हारी जुबान काट कर अपने कुट्तों को खिला तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ और मेरे पिता कौन है वो इन जमीनों के राजा है अब तुम्हारी लड़ा इन लोगों के साथ है ना कि मेरे साथ है क्या ये सही है तो क्या तुम राजी हो सकती हो जब हम दोनों के लिए गठीन स्थिती है बात मन माने का अच्छा तरीका है कोई नहीं लेकिन मैं सोचता हूँ हमें कोई समझोता कर लेना चाहिए जिससे हम दोनों संतूष्ट हो जाएं और वो समझोता क्या होगा मैं इस दर्वाजे को खोलूँगा और आगे के लिए शांती बनाय रखते हुए चला जाऊंगा तुम और तुम्हारे लोग उन्हें ये दर्वाजा खुला हुआ मिल जाएगा तो यही करो ये पूरी तरह संतूष्ट चनक लगता है माई लोड अब आप क्या करेंगे चुप रहो मेरे करीब रहो बसे ही ठीक है हम बाहर आ रहे हैं छोड़ दो किछे छोड़ दो मिझे छोड़ दो रुक जाओ मैं नहीं छोड़ूँगा मैं माड़ा लूँगा मैं सब कुछ समाल लूंगा समझ गए छोड़ दो मुझे तु अपना मूँ बंद रख शान्त हो जाओ यह सब मेरा प्लान था याद आया बताओ तुम यहां क्यों हो पहले से छोड़ने को कहो जल्दी मैं मैं तुम्हें बताऊंगी तुमने बदले में इसकी जान क्यों ले ली मुझे इसकी कोई परवा नहीं मैंने तुम्हारे दो काम कर दिये अब तुम्हें मुझे जाने देना चाहिए तुम अपनी तलवार को नीचे फेको नहीं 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 चोंगे अगर तुम हमें मार दोगई तु अपने परिवार को दुबारे का भी नहीं देख पाओगीर वो मर दो मुझे लेकिन तुम्हें फिर कभी पता नहीं चलेगा कभी नहीं फिर पैसे ही जीती रहना जैसे अभी जीती हो यह जूट बोल रहा है वो मर चुके है वो जूट बोल रहा है कि यह अंगोठी यह तुम्हें कहां से मिली एक खास आदनी की है जिसका व्यापार उत्तर की और होता है और इस भारे में मैं यहीं जानता हूँ यहीं मेरा तर्क है तर्क है यह कुछ नहीं जानता है नहीं मत मारो वहां उत्तर से एक बोर्ट पहुँचने वाली थी हमने उन्हें स्केल्डिंग लोगों को पेच दिया तुमने मेरी जमीन पर यह सब क्या किया यह सच है तुम उनकी भाषा समझते हो उनकी भाषा बोलने वाला एक आदमी था जो उनसे बात कर सकता था वो कोई भी हमारी मदद नहीं कर सकता है नहीं नहीं मैं कर सकता हूं हम कर सकते हैं उनसे बोलने के जरूरत नहीं है बस उन्हें सामान चाहिए शायद मुझे इससे मदद मिल सकती है यह बताओ जेल की चावियां किसके पास है ऐसा लग रहा है आपको ज्यादा हो रहा है इन नामुरादों को यहां से बाहर फेको अलो डालें क्या तुम्हें मेरी याद आई ओ तुम्हा गई अब तुम हमें आजाद कर रही हो ना अभी तुम इसे खोल दो हमें याद आगया कि तुमने पिछली बार हमारी अच्छे से बेंड बजाई थी है ना क्या यह सच में जरूरी है यह तुम्हारी रक्षा के लिए है मुझे क्या जरूरत यह तो वही बेहरम कमीना है मैं तुझे जान से मार तुमका मैं क्या कहूं मेरे लोग मुझे बहुत चाहते हैं मेरा मतलब मैं इस जरूर मारना चाहूंगा क्या मैं पूछ सकती हूं कि तुम लोगों की ऐसी हालत कैसे हुई वहां उपर जब वो कमीने हिंसक हो गये थे और सभी के पीने के वांदे हो गये थे मैं तो वहां चुप चाप बैठा था मैंने कुछ मांगा मुझे बस एक ही ब अलामों की थरह बेजने वाले थे उन लोगों के पास किया तुम्हाण हो रहा है तुम लोग इस लंकी की बातों पर विश्वास कर रहे हो अभी अभी तुमने क्या कहा ओ डी चारी मैं तुम्हारी जुबान और सर दौनों काट दूगी मेरी चुबान बहुत सारी बार्षाएं बोल लेती है जल मार मुझे जुप हो जा लॉड को हत्कडी लगाओ शुक्रिया चुप रहो उत्तर के लोग लॉड के सिपाहियों से भी भयाँ करें हां ये लोग खास करके हमारे लॉड की अदला बदली की जा सकती है अदला बदली क्यों हमें खौन बचाएगा बता दी क्यों नहीं हो कमी नी चुलेल ए सुनो सभी इस आजमी के सर पर बहुत बड़ा ही नाम है उसे जल्दी से लाना होगा जैसे हम यहां से बाहर जाएंगे नहीं नहीं वहां मार देंगी मार देंगी नौर्धमन अब बताओ और है हो सकता है वो समुद्र से आए मैंने कहा था यह जूटा है ऐसे हो सकता है नहीं नहीं और मुझे माप माना मैं अधू है मुझे मात पाना प्लिस मुझे मात पाना तुम सब को मेル जुरत मुझे पता था कुछ ना कुछ होगा क्या तुम्हारे मेहमान है नहीं असा तो कुछ भी नहीं है लगता है वो लोग आ गए सोनो तुम वहां जाओ जाओ कर देखो वाँ पर जाओ जल्दी देखो उधर ठीक है यहां अन्यों तुम्हारे जाओ आओ जाओ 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 यहां तुम लेकर के आये थे हो वापस करने को छोड़ेंगे नहीं मैं दे दूगा पता नहीं कौन लोग हैं तुझे बता ना होगा रही जामत रहा है किसके मंदद लिनी होगा रहा है तुम लो चाहाज को बताओ बुल गया जे ही पूचोच से मैं देखते हैं देख मेरी ना हो तुम लोगो ने कहा चपा के लिए बता जादी तुम हम तुझे छोड़ देंगे पुझे नहीं बालू यह तो नए दोस्त है बता यह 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 ना आओ तुने कहां चुपाई है लगता है वो किसी नाओ को ढूण रहे हैं ना ना नहीं मैंने नहीं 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 जहाद झालो को नही ए गो hep Step झालो को झालो किता है वो झालो कि लिए झालो को जिए फिल सकते है। तुम ठीक हो सच में हां मैं ठीक हो उन्हें तुम पर गर्व होगा देख देख दे इन लोगों का यहां आना सच में खुशी की बात है क्यूंकि यह हमारे लिए दुश्मन के खिलाफ चटान जैसे हैं लेकिन यह यहां क्यूं आये हैं है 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 हम चारो तरफ से घिल चुके है हम पस कए है हमारा बचना मुश्किल है सब धर्वादे के पीछे खाने रहो है नहीं पजा समता हमें चल्दी करो धर्वासा बंद कर दो बंद कर दोाने कि घुए抗हां प्याने करें утब प्राद करोंग क्ष неп mansion चिंदी ले उना लाव मुझे दू लाव मुझे दू मैंने कहा मुझे दू दू मुझे जल्दी यहाँ आओ विचे जाओ जल्दी करो जल्दी क्या हम इने उसके पास दे जाए? क्या कहती है? हाँ उसके पास ले जाओ ओय हाँ तू हम यहां फस चुके हैं ऐसा कुछ नहीं है हम फस चुके हैं सच में क्या तु मेरा साथ दोगे? तुम्हारा साथ देने के लिए कोई तरीका नहीं बचा है पर हमें हिम्मत नहीं आरने चाहिए तुम्हारे टांक ऐसी है? एक बाल मेरा हाथ खुल जाने दोसके अब बाद में तुम्हें बताऊंगो कि कैसी है अब दिखाओ तुम्हें लोगों ले किस को चुपाया है अब ये किस को लेकर के आरही है चलो सब को दिखाओ सुनो तुम सावधान रहा मेरे रखल से इस किल्डिंग के कैप्टन है मुझे अशा नहीं लगता है ये लोग कोई और है तो ये यहां पर है मैं इसे खोलता हूँ तो तुम इन ही जानते हो ये इनके बारे में थोड़ा बहुत जानता हूँ जो मैं तुम्हें इनके बारे में अच्छे से समझा सकता हूँ नहीं तुम्हें चलो निकलो जरा राम से डार्लिंग अपनी आउकात में रहो जरा अराम से नहीं तो कट स्याता हुश्यारी मत करो समझ गए थोड़ी महनत लगी पर काम हो गया मोहका देखते ही मैंने अपनी उंगलियों का कमाल दिखा दिया उंगलियों का कमाल क्या मतलब अब बहार जाने का रास्ता साफ है अब बहार जाने का रास्ता साफ है हम बंदोबस्त कर सकते हैं तुम हमारी नाव वापस कर दो हम चले दो पताओ जल्दी तुम इन लोगों से क्या चाहते हो पर मैंने नाव नहीं देखी तुम उस नाव का क्या करोगे मुझे सचमनी वारूम कहा है क्या तुम मुझे भी यहां से निकालोगे बंदो लगता है वो लोग आ गए वो तुमारे लिए आया है तुम्हें छोड़े के लहें जुडेल कहीं की मैंने तुमारे लिए पैसे खर्च किये जुडेलो और तुम बेरे साथ ऐसे कर रही हो अब यहां इस कील्डिंग कहा से आ गए है इस गिल्डिंग ये बताओ तुम इस गिल्डिंग को कैसे जानते हो इसका मत्रा तुम इने हमारी नाव चुडाई है मेरा ख्याद तो यह है कि तुम इनके नाव लोटा दोगे तो बहुत है अच्छा है क्योंकि तुम लोग सालों तक एक साथ कांग कर चुड़ें सदो अगर तुम हमारी नाव नहीं दोगे तो हम तुम्हारी आखे निकालेंगे यह कुछ हांक बढ़ेरा निकालने की बात तुम्हारी आखे निकालेंगे बताओ हमारी नाव कहां है वरना मैं तुम्हें मार कुंगा इसके सवालों का जवाब दो तुम हमारी बातों का मजाक उड़ा रहे हो क्या यह यहां रात के अधेरे में पहुंचे सुबह यह सुबह पहुंचे सुबह पहुंचे मार्शल तुम गेट को ठीक से बंद रखना खुलने मत देना चलो कम से कम मेरी परिशानी तो खतम होगे उसने क्या कहा कि उसकी बोट दे दो फिर वो यहां से चले जाएंगे तुम उनसे बात कर सकते हो गिल्डिंग से हम चाहते हैं कि तुम इस केल्डिंग से बात करो जानका इससे बात चाहिए होता कि तुम मुझे मौन देगी उसकी भी व्यवस्था हो जाएंगी फिल्हार हमें इस बात की चिंता होनी चाहिए कि हम क्या करें अपने आपको शांत रखो क्या सोच रहे हो देखो हमें तुम्हारी मदद चाहिए मेरी बाप सुनो यह वाँ सुनने का समय नहीं है आओ हमारी साइथा करो वह अंदर आने ना पाएं घरवाजे को पकड़कर रखो उन लोगों का सामना बिलकुल भी नहीं कर सकते हैं क्यों क्यों क्योंकि यह लोग इस वक बहुत सारे हैं पीछे के रास्ते बहार निकाते हैं चलो अब बहर जाने का रास्ता है दोस्तों प्लीज तुम लोग मेरी हदकड़ी खोलो चाबी लो हदकड़ी में लगाओ और इसे खोलो हम सीधे सीधे अपने अपने रास्ते चले जाएंगे प्लीज खोल देंगे खोल देंगे पहले हमें अपना काम कर लेने दो वैसे भी इससब तुमारी चाल है जिसमें तुम खुत पज़ गए हो प्लीज मुझे बाहर आने दो यह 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 से मैं ढूंड़ रहा था ओओ यह नहीं है यह नहीं है क्या यह तुम्हारा है येश और यह भी नहीं इसमें क्या है नो यह क्या वजिबत है अब यह क्या चीज है नहीं, तुम खलत करे हूं, जब तक Guards वहां मौजूद हैं, तब तक वो किसी को भी अंदर नहीं आने देंगे, और वो हमारी आखरी उम्मीद भी है जब HYでしょう, मेरी बात सुनहें प्लीज, मैं हर शाम यहां पर गानगाता हूं, आप लोग सुनना चाहेंगे, अगर अप सुनना चाहेंगे, तो मैं बहुत अच्छा गानगाता हूं, एक बार मौका दीजिए बस, मैं ब्हुत अच्छा गाता हूं यह सब क्या हो रहा है? मुझे नहीं पता दर्वाजे पर कौन है पर वो अंदर आ रहे हैं वही करना जो मैं कहती हूं तलबार दो वो अंदर आ जाए तो दर्वाजा बंद कर देना तयार हो तोर्शल जैसे ही वो अंदर आए उन पर हमला करना है समझ के ना तयार हो जो सब तयार रहो चुरो तयार है आजा पार कि दर्वाजा बंद करो अभी काड़ी को दर्वाजे पर लगाओ बंद करो जादी करो कि आन झान रं झान भो लो गहें आ य कमर याजा बंद करें कि व्डर्वाजा डμέला प्यूके विर्वाजा टे ए мало कि अाहरो विर्वाल पार में अाय था कि अं Carrie जो प्रहाँ को कर दो आप क्योंध कर दो लग कर हाँ यह रगा कि अब एक किसी को बहुने चोलेंगे नवड़ जड़ कि जड़ दो सबकते जड़ दो आब ऩुझ एकर तेंदे दो टुझ यहीं है, बतारो चालतार क्वा लुझ आझाए उपजिए。 अविटे भॉला यहाय आप लुथे हैं बहुत भॉल्ट आप दाव च 되지पन सन कोचाँ बाबत मका र वो तो बाड़ी खूरी निए, बाड़ी निए से लिए निए! कुछ कर कर दो कुई ने बचेगा? नीचे मैंने उनमें से एक को कैद किया है अभी तो हमने इन्हें मार गिराया लेकिन आगे सावधान रहना होगा हाँ, हमें आगे सावधान रहना होगा अगर ये नहीं होते तो तू भी जिन्दा नहीं बसता ये सही कह रहा है ये कौन है? हमें अब यहां से चले जाना चाहिए हमें जाना चाहिए यहां से आना नही नजरा रहे तुम्हें क्या तुम देख रहे होगा कित्णा बदास थमला हुआ अगर बाहर गए तो हम जिन्दा नहीं बचेगे हमें यहीं रहना चाहिए नेरी बात सम्सादाफ़ हमें यहां से ले गे तो हमारे जाओंगे मुझे पक्का यकीन है हमें यहां से चले जाना चाहिए तुम्हें लगता है यह फिर से जागेगा लुम्हें रेकर कुछनी इए नवान? कुछनी इए वान? कुछनी इए पाल यान? है जल्दी आओ उसे हमसे कोई मतलब ही नहीं है हाँ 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 अब तक तुने हमारे उपर ध्यान नहीं दियाओगा लेकिन हम कुछ भी नहीं भूले हैं समझा पता कहा है वह चुराइवे सिक्टे अब तू मेरे बात ध्यान से सुन मुझे बता दे कि तूने वह कहा रखा है याद करने की कोशिस करकी तूने उसे कहा रखा यह मेरा शिकार है हम उससे कुछ जानकारी पाने की कोशिस कर रहे थे मेरे साथ आओ तुमने ही मेरी चाविया ली होने आराम से डाले यह आपसी मामला है पूछो उसे कि क्या चल रहा है उन दानवों को सिर्फ यही लोग चाहिए क्यूं यह लोग पूछ रहे हैं यह दानव तुम्हारे पीछे ही क्यूं पड़े और यहां से निकलने का कोई रास्ता है जिससे कि हम लोग पच सके हैं क्या वो समुधर से आए हैं वो लोग समुधर से नहीं आए लेकिन यह बात तुम पहले से जानते हैं यह द हुआने से वहां से एक पतला सा रास्ता जाता है जो सिधा पंदरuencia पर जाकर खुलता है रुख जाओ यहीं, कोई यहां से नहीं जाएगा इन्हें रुखने को कहो सब यहीं रहेंगे हमें इंसानों की ढाल चाहिए इंसानों की ढाल बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आइडिया दिया इन्हें बेंट बजवाना है तो बजवा ले लेकिन हमें तो जाना होगा, चलो दोस्त, क्या मैं तुम्हें इंसानी ढाल दिखती हूँ, ये लोग तुम्हारी ढाल बनने के लिए तयार नहीं है, उसने खलत समझा, मेरे कहने का मतलब है कि मुझे तुम्हारी भी मदद चाहिए, ये चाहते हैं कि हम सम मिलके एक दूसरी की से लिक्षा करें, बोध, सब कुछ विस्तार में बताओ, बोलो, अगर हमें आज रात जिन्दा रहना है तो तुम्हें तुम्हारे लिए कुछ नहीं करेंगे, अगर तुम बच भी गई तो ये तुम्हें यहाँ गुलाम बना लेंगे, समझ गई की नहीं, अपने आपको देखो, मैं तुमसे ज्यादा तगड़े लोगों को दफना चुके हूँ, तुम मुझसे म बेवकूफू, मैंने सोचा नहीं, तुम यह नहीं जानती कि मैं तुम्हारे काम का हूँ, तुम्हारी खोकली धंकियों से मैं नहीं डरने वाला हूँ, समझ गई? मुझे बस तुम्हारी जुबान चाहिए रुको, रुको, रुको अभी तो मेरी जान ही चली जाती, मैं यहाँ तुम्हारे साथ नहीं डुकने वाला, मैं जा रहा हूँ यहाँ से ठीक है, देखो, हम लोगों को तुम पर जरा भी भरोसा नहीं है, और तुम पर भी तो तुम भी भरोसा मत करो, समझ गए न, एक बात तो साफ है कि हम सब लोग यहाँ पर एक बहुत बड़ी मुसीबत में हज गए है अब बताओ हम पहुंच तो गए हैं और हम कर भी सकते हैं पर कैसे हैं? कैसे हैं? कैसे भी? हमें अब तेरना होगा हाँ हम तेहरते हुए पहले उस तरफ जाएंगे उस तरफ चलो शुरू करें चलो शुरू करते हैं इक चलो आजाओ जल्दी करो मैं अले कहां चले गए कहां हो तुम कहां हो अब क्या करों तो मैंने समझाओ की रक्षष कौर यह दाणव नहीं है शापित इंसान है और उनकी अदर के नकर आए निसे पूछों का ख़ाना का है और कौन देकर आया है क्या वह उस जगे पर है आप पता करो और किस ने चुपाया उसके तेरी जगों पर है मौत मौत सब की होग अगर नहीं दिया तो और इन लोगों ने वो जगे खोज ली है इसलिए वो हमारा पीछा कर रहे हैं उन शापित इंसानों के साथ उनका राजा भी आया है क्या तुम सच कह रहे हो हां वो बोल्ट है और खतरनाग भी उसके सभी आदमी और वो सारे शापित इंसान हमारी तरफ ही आ रहे हैं उन्होंने धक्षिण के और रुख किया है वो शैतानी फरिष्टा जो उनका राजा है उनका राजा आग उनकी कमजोरी है ये कहानी है आग की आस्मान में धक्षिण की तरफ उनका बहुत बड़ा जूंड मौत का प्रापित करता है और इंसानों का मांस खाता है तुमने क्या कहा इंसानों का मांस हाँ वो ही खाकर जिंदा रहते हैं प्रानक कि प्रानक कि मैं वहां पैदा हुआ था आस्मान से कुषाया ता उसके बारे मैं पूछ रहा है ये कुछ साल पहले जब मैं छोटी थी मुझे वो आवाज याद है जो मैंने सुनी वो बहुत तेज सी और चौंधिया देने वाली रोशनी और पुर्य दुनिया में कोहरा चा गया था मेरी मां मेरी मां मेरे पिता ने एक बार कोशिश की थी लेकिन अवागे वश बहुत सारे लोग मारे गए वो वापस आ गए और मेरे पिता के लिए कुछ भी नहीं कर पाए और मेरे पिता का सपना चूर चूर हो गया ये कहानिया बताना उन लोगों के बारे में उन विरान जगों के बारे में बड़ी अजीब कहानी थी मुझे ये कहानिया मजाक लगी मेरा ये मतलब नहीं था मैं उन पागल लोगों की बात का एकीन क्यों करता खर अब हम यहाँ है वो भी यहाँ है उन्होंने इसे आश्यरे माना एक बहुत ही बैयानक रोश्नी प्रानक परागर गिरी और यह सबग पूरी तरह फैल गया इसने पुरे गाओं को प्रभावित किया वहाँ सब कुछ जल गया वो सभी लोग जो उस समीन पे थे हर तरब दबाही हाहाकार ऐसा लग रहा था कि हर तरब मौत का खेल हो रहा है ऐसा नहीं है यह सब अफ़ाय और लोगों का ब्रह्म था इस ब्रह्म ने मेरी बीवी और बच्चों को छीन लिया मेरा यकीन करो जो मैं कह रहा हूँ अगर तुमने वो दबाही देखी होती तो मतलब तुम ही जानते उनके बारे में सब मारे जाएंगे तो यह तेरी मलत करो सब्सक्षब टेरी म्याएंगे दौन,"वणत़中共 हुंः घुमने हुआँआँएग! करो इस ए सब्सक्तार आएंगे गि Quantum हुआँग!!! करे रश्या हुआँख दूएप करो BACK तney बाइब तुम्हें यहां के रास्ते कैसे बता चले बहुत पहले तुम नहीं अपने उन कूफिया रास्तों के बारे में सब को बताया था क्या जानते हो तुम कुछ नहीं मैंने पहले ही बता दिया जो मैं जानता था तुम नीचे के सभी रास्तों को जानते हो है ना उस बारे में कुछ और बताना चाहोगे नहीं वो रास्ते सही नहीं है बलकि हम यहां ज़्यादा महफूज हैं वो रास्ते जाने के लिए बिलकुश रख्षत नहीं है अगर हम सब उन रास्तों से गए तुम र्क्ष समय ठोड़ेंगे नहीं मेरी बात बाणू यहां से कही मच जाओ ये क्या है उसे पता है मैं क्या पूछ रही हूँ तुम्हें ये मजाक लग रहा है मैं सोच रहे हूँ तुम्हें ये तीर खींचने में मजा आएगा जब ये तुम्हारे पिछवाडे में घुसेगा ये मुझे समझ सकता है तुम ऐसा तो नहीं होने देना चाहोगे होने दोगे क्या तो तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारी बाते उन तक पहुचाऊँ मुझे पागल समझाए यह कह रही है कि यह तीर तुम्हारे मारेगी समझे तुम तो इस पोटली में तुमने यह चुपाया था वेरा मतलब यह यही है जिसकी वज़ा से सारा लफ़डा हो रहा है वो लोग इसे वापस लेने के लिए इतना बवाल मचा रहे हैं हम इन्हें यह वापस दे देते हैं ताकि हम सब की जान बच जाएगी क्यों मैं भी यही कहना चाहूंगा कि हमें उन्हें यह चीज दे कर यहां से दफा हो जाना चाहिए यही करना ठीक होगा उसके बाद हम सब की समस्या हल हो जाएगी हम ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए नहीं, हम अभी ऐसा नहीं करेंगे ये नहीं हो सकता ये, उनको वापस नहीं दे सकते सब बरबाद हो जाएगा वो तो होना ही है सब मारे जाएंगे मर जाने दो कैसे तुम्हें पता नहीं होगा प्रयानक में तीन लोग ऐसे थे जो बहुत ही खतरनाक थे कमीने, तीन कमीने जो सब मिलकर इस ताविज की रक्षा करते थे तीन लोग जो ताविज की रक्षा करते थे ये ताविज हर चीज को कंट्रोल कर सकता है इस ताविज में इतनी शक्ती है कि ये सब कुछ कंट्रोल कर सकता है सब कुछ शरीर और आत्मा शरीर और आत्मा को भी हमारी रूह हमारी नहीं रहती रूह दानों में बदल जाती है इस चीज़ को उन्हें देना अपनी मौत को बुलावा देना है अगर हमने ये दे दिया तो सबकी मौत हो जाएगी मौत? ये क्या हो गया? इन पर उनका असर हो गया है इन्हें क्या हो रहा है? ये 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 हम क्या करने वाले हैं मैंने तुम्हें बताया थाना कि हम उन सब को मारने वाले हैं नहीं हमें वो जिन्दा चाहिए यह उन्हें जिन्दा चाहती है तुम्हें पताया था ना कि उस तावीज को हम नश्ट करने वाले हैं और नहीं करेंगे तो सब मारे दाएंगे समझी सही यह बहुत अच्छा है हम उनकी चीज लेकर यहां बैठे रहेंगे और वो वहाँ बाहर वेट करेंगे, हम उन्हें वापस कर देते हैं, हम सब बच जाएंगे, और किसी को कोई फरक भी नहीं पड़ेगा, अगर हम यहाँ पे मर भी जाएं, देखो, अकर हम सब एक हो जाएं, तो उनकमीनों को कल सुबा तक रोक सकते हैं, और सुबाव उनसे कैस तुम सब पागल हो, तुम सच में पागल हो, सब आखे, वो यहां कब तक पहुँचेंगे, तीन घंटे में, वो अब पहले से करीब है, उनकी पूरी सेना है, वो दर्वाजे उन्हें नहीं रोक पाएंगे, तो और क्या उपाए है, मैंने खुद उन खुलामों के सौदागरों को भी इन से हारते देखा है, क्या वो खुफिया रास्ते उनसे बचने में काम आ सकते हैं? कोई फाइदा नहीं, वो दानव हर जगा हमारा पीछा करेंगे, मिरे लोग आसपास हैं, उनकी मदद से हम निकल सकते हैं, ये सब छोड़ो, उन कमीनों से भिरना इतना आसान भी नहीं, वो तो अभी सिर्फ सामने के दर्वाजे के आसपास है, तुम्हें लगता है, तुम जा पाओगे? देखो, अगर तुम सब यहां रहोगे, तो पक्का मर जाओ, अगर मैं कहा तो, क्या पता तुम सब बच जाओ? अगर तुम वापस नहीं आए तो, हमारा क्या फाइदा? कोई फाइदा नहीं होगा, गुफा में भी वो दानव तैनाथ है, वहाँ जाना मरने जैसा है, मेरे पास एक तर्कीब है, सबसे पहले, मुझे वो आद्बी मेरे साथ चाहिए, मेरे पास भी कुछ जादू है, जो तुम्हारे काम आ सकता है, ठीक है, हम इने रास्ते में छोड़ेंगे, ऐसा करने से वो लोग मरते जाएंगे, और हमारा आगे का रास्ता साफ होता चाहेगा, अगर इससे काम नहीं होगा तो, मेरे पास एक आइजिया है, हाँ, ये काम आ सकता है, ये, लेकिन बाद में मुझे इसे वापस भी चाहिए, काम हो जाने के बाद ये तुमसे वापस चाहता है, क्या तुम उसे लटा पाओगी, वापस? तुम्हे इसकी जिम्मेदारी लेनी होगी, तुम्हे, तुम्हे उसे जिम्मेदारी से वापस करना होगा, ये गलत है, इसी शर्ट पे ये तैयार हुआ है मुझे, मुझे दीजिए नहीं, तुम्हें जिम्मेदारी नहीं दीजाएगी नहीं दीजाएगी, समझो, समझो शांद रहो क्या तुम तैयार हो, ये करने की जिम्मेदारी तुम्हारी है ये अच्छे लड़ातु है, बस वही करो जो करना है लेकिन मैं तो, मुझे बस तुम्हारी ही नहीं हर किसी की चिंता है मुझे फेरफैक्स में मिलना हूँ लेकिन मैं नहीं चाहती कि तुम्हें छोड़ कर जाओं मुझे कुछ नहीं होगा मेरी चिंता मत करो मैं तुम्हें सुरक्षित करना चाहते हूं प्लीज तुम बस अपना ध्यान रखना क्या तुम तैयार हो जब मैं वापस आउँगा अगर मैंने वापस आना चाहा मैं सोचता हूँ कि तुम और मेरी ये जगा इस तरह से नहीं होना चाहिए तुम मेरे पिथा की जमीनों पर मेरे सिपायों के साथ ऐसा करने की सोच से दूर रहना मैं कोशिश करूंगी मुझे लगता है हम एक बड़ी मश्ली फ्राई करने जा रहे हैं जिसके साथ खुनियों का एक समूव है जि칵 जो खुब हाहिम हो एक की जाए्छीन कृव है जिए लो जाए्छीन का एक झाल नहीं हो था है जार आए्छीन काने जारा मेरे 항िरे का ग्ला भा है यह हो उत्ती prata चाहि का है छोटा है लेकिन यह काम करेगा मैंने कहा था न यह काम करेगा गङ भाल का... यहाई यहाई जड़ कि यहाई ऐसे टुड़ कुख तIn यह तो कमाल की है वो दूर जा रहे हैं अच्छा है अब हम भी जाते हैं वो कहां गए होंगे पता नहीं लेकिन मुझे इन पठाकों से उनने भगाने में बहुत ही मज़ा आया क्या हो चले गए अब कुछ देर के लिए उनसे कोई खात्रा नहीं है अच्छा है अगर तुम अपनी ये विहूदा हरकते कभी जिंदगी में दुबारा ना करो तो मैं सोचता हूं कि तुम्हारी ऐसी नौबत नहीं आएगी देखो मैं तुम्हें ये समझाना चाहता हूं कि हमें साथ में काम करना होगा मैं हूं निकी और मेरे पास एक आइडिया अगर तुम साथ दोगे तो हम यहां से निकल सकते हैं समझ में आई तुम्हें यह बात है ठीक है थांक्यों ने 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 थांक्यों मत कहो अब एसा लगता है एलन उनके साथ यहां से उत्तर की तरफ जा चुकी है क्या सच में वो दूर चली गई एसा ही लगता है क्या चल रहे है यहां कोई फाइदा ने जाता हूं क्या हुआ यह तुम उन्हें देने को तैयार हो उस औरत के मुझे पर करी नजर है मैं उस औरत को किसी तरह उल्जा कर रखता हूं उसी बीश तुम्हें दे कर आना होगा नहीं नहीं मैं यह नहीं नहीं यह मेरी राजाना, मैं मिवान, वरी उंडमला ने समेह कर जाते दो, मेरी अपरे मेर से जाए बाहर कैसाू को तर आए, वरी डिथा। मेरी एकßा कूल और दो, दो Ring-स बने दो tyre जाने दो मुझे! मुझे लोगी भी भोपन जाना है जाने दो बोलो मुझे! जाने दो मुझे! जाने दो मुझे! मैं बहार जांदी! छोड़ो मैं कहती हूँ छोड़ो जाओ रुख जाओ रुख जाना है मुझे छोड़ो मुझे छोड़ो मुझे मुझे मैं चानती हूपर उपकुछ नहीं कर सकते तुम यहीं पर रुख लाओका मेरी पास देदू मेरी पास देदू जाने दू फक पर बास 1000 यही जाओके जाने यहीं मुझे वढन 15 व। फ materiaल ओड़ गाल भाल भाल कर दो कि अींगे कर दो इह फ... मुरूप ने इझे गिर मुरूर के तर भर मुरूर के जा छंड शिए मुरूघस के ऐस सब्सकिपने क्लिकित das चलु度 हुआ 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 प्रुटे प्राइब। नहीं है इसमें, कहां गए, किसने चुराए है, वो अपनी तावीज के बारे में पूछ रहा है, तुम्हारा वो दोस्त कहां गया, वो तो बाहर है, यह तुम ने किया, तुम ने किया यह सब, यह तुझे क्या कर दिया कमी ने क्यों किया क्यों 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 तुने ऐसा क्यों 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 क् पिल्ली भस गई है, एक चुहे की तरह. अब अगला कौन है, कौन है, तुम हो, भे, देहुदा इंसान, अब तेरी बारी है, समझा? अब तेरी बारी है, उनका राजा उनके साथ है, वो बिना तावीज के यहां से नहीं जाने वाले, उन्हें राफ्टे का पता चल गया? अगर अभी हम कुछ कर सकते हैं, तो वो है उनसे लड़ाई. एथलेस, क्या तुम हमारे साथ हो? एथलेस! ए्थलेस, क्यू दो झाता है. एथगेगेगेगे ऋनके में फिरेस्टे ज उनके हैं, लेख़े, नहीं पिरेस्टे के लुटे हैं, क्यूजिए! एथलेस्टे सबस्टेफे हैं, एवखे़ेगेगें, ये इएफेड़ें! लेएवेशे उने यूज़ेगे! लुछ भुछ एंपार घज हो आपते हैं? लो आपको प्रेज वाया? लो आपको ने तारा? लो आहे जो एंपको आपको त्रेज है? अब तक कहां छुपे हुए थे तुम्हों तुम्हों हा तुम्हों प्धी below कर दे साथ एप में safना एंद स गॉपर वाराया एंद प्बश्धी और एंद नउ यह कूश। जार एंद के अबस्ट जाम रखए जार एंद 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 उन्दीं गॉवर एंद जार एंद है एंद एंद किपाने utsa पता फिपार प्यांग देजिए किंपाने फिर्स technical best कि अव्यादध अव्याद कर दो एक कर अचि suburbs तोने कर दो अ को एक्पारि टो न खने क número एक डॉस recibir 即す हुआ जुआ सब बाहर निकलो तो तुम क्या चाहती हो तुम चाहती हो कि मैं तुम से भीख मांगू अपनी सिंदिगे की मैं तुछे मरा हुआ देखना चाहती हूँ कमी ने चलो हमें चलना चाहिए मैं तुम मैं तुम मैं तुम ये शाद तुमारा है मैं तुम्हें भूली गया था बड़े भाई लोग उसके यहां पहुँचने में कितना वक लगेगा बीस मिनट अचाहिए या उसे यहां आने में आदा गंटा भी लग सकता है मेरे पास केल्डिंग के बारे में कुछ सवाल है तुम्हारी एक्सपर्ट वाली राय के मताबिक यह बता सकते हो कि अगर उनकी वो चीज जिसे वो पाना चाहते हैं वो नहीं मिली तो क्या वो हमारा पेछा करते रहेंगे हाँ कर सकते हैं उन्हें ज्यादा अच्छी नाओ पसंद है तो सकते हाँ झाल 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 झाल